नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों आज मैं जो आपको एक विधि बताने जा रही हूँ, जो आपको करना है सुबह सुबह उठते के साथ कर लेने के लायक है दोस्तों। और इसका रिज़ल्ट, इसका रिज़ल्ट दोस्तों आप खुद देखेंगे कि आपकी लाइफ में कितना पॉजिटिव इसका रिज़ल्ट आएगा। कोई भी आपको लगता है आपके घर के अंदर कलह है, कोई भूत पिशाच बाधा है, काम के बीच में अड़चनें आ रही हैं, सफलता नहीं मिल रही है, नौकरी धंधे में भी आपको, आप जो एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि मुझे इस टाइप से सफलता मिले, आपको नहीं मिलती है। घर परिवार में बच्चे आपका कहना नहीं मानते हैं, घर के अंदर ही आपस में जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो एक दूसरे का कहना नहीं मानते हैं। ऐसी ढेर सारी प्रॉब्लम्स जो घर के अंदर होती हैं दोस्तों, क्यों होती हैं जानते हैं आप? आपके घर के अंदर पॉजिटिव शक्तियाँ कम होती हैं और नेगेटिव ताकत, नेगेटिव शक्तियों का ज़्यादा वास होने लग जाता है। आप देखना दोस्तों, ज़्यादातर वे लोग जो सुबह उठ कर के स्नान नहीं करते हैं, अभक्ष्य पदार्थ खाते हैं, जो वे सब कुछ करते हैं जो प्रकृति के विरोध में है, उनकी बुद्धि भी भ्रष्ट होती है, उनकी बुद्धि नहीं चलेगी, क्योंकि कोई भी देवी देवता सात्विक आत्माएं उनके साथ रहना पसंद नहीं करती हैं। ये आपने देखा होगा दोस्तों, जो व्यक्ति जैसा होता है उसका मित्र भी वैसा ही होता है। घर के भी मेंबर्स में दोस्तों आप इस चीज़ को नोटिस कर लेना। आप एक व्यक्ति को देखें, यदि आप चार व्यक्ति के ग्रुप को जानते हैं तो उसमें से एक व्यक्ति को भी यदि आप डीपली पहचानते हैं तो समझ जाना ये चारों उसी टाइप के हैं। जो व्यक्ति जिस लेवल का है, जिस टाइप का है, उसकी दोस्ती यारी सब कुछ उसी के जैसे इंसान के साथ होती है। बुरे इंसान होंगे तो उनका एक अलग ही देखना बहुत जल्दी दोस्तों, ये मेरा अपना अनुभव है, मैंने देखा है कि जितने आप देखना जो लोग ज़्यादा चुगलखोर हैं, जो जिनके अंदर पावर नहीं है अकेले एक सच का साथ देने की या किसी एक व्यक्ति के साथ खड़े होने की, वे लोग ग्रुप बनाते हैं। वो क्या करेंगे, एक दो तीन ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं, इकट्ठे होकर के कोई भी जो राइट पर्सन होगा उसके ऊपर प्रहार करते हैं। मतलब सबसे ज़्यादा कायर व्यक्ति आप देखना ग्रुप बना करके रहते हैं हर जगह दोस्तों। अभी आप, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन आप देखते हैं कि जो गुटबाजी है, अच्छे अच्छे इंसान देखे सुसाइड कर लेते हैं, अच्छे अच्छे लोग इनका शिकार बन जाते हैं। जितने ये कायर है, दुष्ट है दोस्तों, ये एक, एक ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। सबसे बड़े कायर इंसान होते हैं दोस्तों। आप देखना सच्चा इंसान, आपने एक वो दोहा दो, दोस्तों सुना होगा, सिंहों के नहीं लेहणे, हंसों की नहीं पात, लालों की नहीं बोरियां, साधु न चले जमात।
दोस्तों आप देखना, और ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बात है, मेरा अपना अनुभव है दोस्तों, मेरी अपनी लाइफ का अनुभव है। सच्चा इंसान ना कभी गुटबाजी करता है, ना कभी यहाँ के वहाँ करता है, उसके जो भी बातें स्पष्ट रूप से रखता है। लेकिन हाँ, आज के ज़माने में लोग उसको बहुत जल्दी अवॉइड करते हैं, क्योंकि उसके अंदर झूठ नहीं होता, दिखावा नहीं होता। एक गलत मीठे मीठे जो शब्दों से लोग एक दूसरे को गलत चीज़ें समझाने में जो सफल है, वो ऐसा काम वो नहीं करता है। वो व्यक्ति हमेशा देखना दोस्तों अकेला रहता है, क्योंकि उसके अंदर इतने पावर्स हैं, उसको किसी की गुलामी करने की आवश्यकता नहीं है। गुलाम कौन बनता है? जो अंदर से कहीं ना कहीं कमज़ोर है और उसे एक ताकतवर इंसान की ज़रूरत है अपनी बेसिक नीड्स पूरी करने के लिए, और इसके लिए वो किसी को भी बलिदान में चढ़ा देता है, किसी का भी बलि-, बलिदान ले लेता है, किसी को भी मौत के घाट उतार देता है, किसी के भी साथ किसी भी हद तक गंदा काम करने में सफल हो जाते हैं ऐसे लोग। तो ये, ये जो गुटबाजी आती है, कहाँ से आती है? बुरी चीज़ें मिलती हैं एक दूसरे के साथ, क्योंकि सच्ची और सही चीज़ों को दोस्तों कहीं पर भी गुटबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। हंस दोस्तों अकेला उड़ता है, देखना आप, हंस का जोड़ा कभी आप बगलों की तरह इकट्ठा होकर के कौवों की तरह कबूतरों की तरह नहीं उड़ेगा, अकेला उड़ेगा। साधु कभी जमात लेकर के नहीं बैठता, वो अपने रास्ते अकेला चलता है। सोना चांदी दोस्तों देखना, सोना देखना आप कभी बोरों में भर भर करके नहीं आएगा। सिंह अकेला रहना पसंद करता है, जंगल का राजा होता है, तो जिसके अंदर खुद के अंदर दोस्तों पावर है, खुद अपने आप में सक्षम है, वो कभी किसी का गुलाम नहीं बनता। सच को सच कहने की शक्ति उसके अंदर होती है। बहुत कम ऐसे लोग हैं आज हमारे समाज में, लेकिन होते ज़रूर हैं। तो वैसे ही आज हमारा सब्जेक्ट ये नहीं था, लेकिन मैटर कहीं और जा रहा है। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती थी कि यदि आप चाहते हैं आपका घर शुद्ध बने, पवित्र बने, उच्च विचारों के अधीन हो, तो आपके घर में आत्माएँ भी कैसी होनी चाहिए। आपके अंदर जो पावर्स है, आपके घर में शुद्ध आत्माओं का वास होना चाहिए, उनकी शुद्ध शक्तियों का, पावर्स का वास होना चाहिए, देवी देवताओं का आपके घर में वास होना चाहिए, कुल देवी का आपके घर में वास होना चाहिए, उनकी प्रसन्नता आपके ऊपर अवश्य होनी चाहिए, अष्टलक्ष्मी आपके ऊपर खुश होनी चाहिए। दोस्तों आपके ऊपर हर अच्छी आत्मा यदि अपने शुभ आशीर्वाद देती है तो आपका परिवार यूं ही फलता फूलता रहता है और बुरी आदतों का शिकार नहीं बनता है। तो इसके लिए दोस्तों आज बहुत साधारण, ये तो हजारों उपाय है, लेकिन आज की इस वीडियो में दोस्तों एक बहुत साधारण उपाय मैं बताने जा रही हूँ। घर की कोई भी जो महिला है, जो मेन पर्सन है, महिला हो या पुरुष हो, वो इस काम को उठते के साथ सुबह अवश्य ही करे। आवश्यक नहीं है कि आप सुबह उठ करके पहले अगर आप स्नान करके करते हैं वेरी बेस्ट, लेकिन काम आपको सुबह सुबह ही ये कर लेना है दोस्तों। उठते के साथ यदि आप स्नान नहीं कर सकते हैं, तो भी आप उठिए और सबसे पहले दोस्तों झाड़ू उठा लीजिए। ज़रूरी नहीं कि आप पूरा घर घिस करके और साफ़ करें, भले एक यूं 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 सामने सामने आप झाड़ू लगा दें, लेकिन एक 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 सुकून हो जाता है कि आपने घर की दरिद्रता बाहर कर दी। दो चार बार भी ऐसे ऐसे झाड़ू कर दें घर के बाहर, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको एक लोटे में जल ले लेना है और दरवाजे के दोनों तरफ आपको उस जल को चढ़ा देना है, जल को डाल देना है। यदि आप फ्लैट में रहते हैं तो आप दरवाजे के दोनों तरफ दोस्तों कोई भी अच्छे से पुष्प का आप गमला रख लें और उस गमले में दोनों तरफ आप जल जरूर चढ़ाएं। उठते के साथ दोस्तों इससे क्या होता है, आपके घर के अंदर पॉजिटिव एनर्जी आती है। आप अच्छी आत्माओं को इनवाइट करते हैं, भले आप उसके बाद में जाएं, आप ब्रश वगैरह सब कुछ आप बाद में करें, लेकिन उठते के साथ दोस्तों आप ये काम जरूर करें। झाड़ू उठाएं, सामने सामने सिर्फ ऐसा कचरा निकाल दें और पानी लेकर के दरवाजे के दोनों तरफ, मैं फिर से बता दूं, दरवाजे के दोनों तरफ जल अवश्य ही चढ़ा दें। नहा लेने के बाद दोस्तों आप यदि शक्य हो तो फिर से थोड़ा-थोड़ा जल के छांटे मार दें और उसके बाद में एक घी का दिया जलाएं, स्वस्तिक बनाएं दोस्तों। हल्दी को शुद्ध घी के अंदर मिला करके यदि आप स्वस्तिक बनाते हैं और उसके ऊपर पाँच ग्यारह चावल के दाने चढ़ाते हैं तो आपके घर में शुभ शक्तियों का वास शुरू, शुरू हो जाता है। और कोई भी काम दोस्तों यदि आप नियम से करते हैं तो उसकी ताकत हजारों गुने बढ़ जाती है। तो आप इंतज़ार ना करें, क्योंकि महिलाएं अभी मैं ज़्यादातर देखती हूँ उनके पास घर का काम होता है तो वो लेट जाती हैं नहाने के लिए। घर के सारे सभ्य जब नहा लेती हैं, चाय नाश्ता वगैरह बना देती हैं, उसके बाद वो नहाने के लिए जाती हैं। इसलिए मैं कह रही हूँ कि आप नहाने का इंतज़ार ना करें, या घर के किसी भी मेंबर से आप कह सकते हैं कि दरवाजे पर उठते के साथ जल अवश्य ही चढ़ाएं दोनों तरफ। आप खुद देखेंगे दोस्तों आपके घर के अंदर कितनी पॉजिटिविटी आ जाती है। आपका परिवार बुरी चीज़ों का शिकार होने से बच जाएगा। बुरी चीज़ें, आदतें उनके घर में, उनके अंदर कभी नहीं आएगी दोस्तों। एक चीज़ आप याद रखें दोस्तों, जो नैतिकता है, जो मॉरलिटी है, इसका कोई, इसकी कोई कीमत नहीं है दोस्तों। ये इतने वैल्यूएबल हैं कि इसकी आप कीमत नहीं आंक सकते। पैसा है, आता है, चला जाता है, लेकिन आपके अंदर की शुद्धता, आध्यात्मिकता, पवित्रता, नैतिकता, यही आपके वो गुण हैं जो आपके परिवार को मजबूत बनाते हैं। हमेशा दोस्तों संगत अच्छे लोगों की करें। बुरे लोग चाहे हजार के भी गुट में क्यों ना हो, इन्हें हमेशा अपनी लाइफ से दूर रखें। हो सकता है कभी आपको इसकी भरपाई करनी पड़े, लेकिन एक चीज़ का विश्वास रखना दोस्तों, सत्य की एक दिन जीत अवश्य होती है। और बुरा व्यक्ति चाहे वो एक हो, पचास हो, पाँच हजार हो, उन्हें एक दिन हारना जरूर है, क्योंकि वो एक दूसरे की शक्ति पर कूद रहे हैं। उनकी अपनी ना कोई शक्ति है ना कोई ताकत है।
कोई भी एक व्यक्ति अगर अच्छा काम करने के लिए निकलेगा तो उसके अंदर से एक पावर होता है और इसलिए जो सच्चा व्यक्ति होता है वो अकेला ही खड़ा होता है। काफ़ी लोगों की ये ये अच्छाई और सच्चाई के बारे में इतना इसलिए कह रही हूँ, काफ़ी लोग ये ये प्रॉब्लम रखते थे, स्पेशली लेडीज़ इसके मुझे मेरे परिवार में लोग मेरे साथ नहीं बोलते हैं, समाज में आ, कुछ ऐसे लोग हैं जो जो ऐसे गुटबाजी करके बैठे हैं और मेरे साथ वो रिलेशन नहीं रखते हैं क्योंकि मुझे सच बोलने की आदत है। तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहें दोस्तों। यदि बुरा व्यक्ति अपनी बुराई को नहीं छोड़ रहा है, भले उनकी संख्या ज़्यादा है, आप अपनी अच्छाई से चिपके रहें। एक दिन जीतेंगे ज़रूर, ये मेरा वादा है आपसे दोस्तों, जीतेंगे ज़रूर। जिस दिन दोस्तों आपकी आवाज़ उठना बंद हो जाएगी, आपकी तरफ से हज़ारों आवाज़ें उठ रही होंगी, क्योंकि आप सच है। सच को कोई कभी ख़त्म नहीं कर सकता, सच को दोस्तों कभी कोई मार नहीं सकता। सत्य सत्य है, हमेशा से था, आज भी है और अंत में भी दोस्तों सत्य ही रहेगा। जितनी भी बुराइयां हैं वो पूरी ज़िंदगी नाचती है, कूदती है, लेकिन हार एक दिन उन्हीं की होती है, इसमें कोई दो मत नहीं है। अपने रास्ते पर अडिग रहें, अच्छे कर्म करें, अच्छे उपाय करें, ज़िंदगी को बेहतर और ज़्यादा बेहतर बनाएं। करते रहें, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।